हेलो गाईज तो आज हम सलोन पहुंच चुके हैं तो हमने सोचा क्यों ना आज नेल अक्स टेंशन करकर देखते हैं तो सबसे पहले तो मेरा क्यूटिकल को पुश किया गया तो उसके बाद बफर से नेल पिंट लगाई हुई थी मैंने उसको रिमूव करना बहुत ही ज़्यादा जुरूरी होता है तो उसको रिमूव करा बफर के साथ उसके बाद हमारे cuticle remove करने थे तो वो remove किये जा रहे थे तो उसके बाद लगाना होता है cuticle loyal वो लगाना बहुत ही जुरूरी होता है वो लगाने से हमारे cuticle की जो हमने skin कल ज़िए वहाँ से soft हो जाता है तो वो लगाया हमने वैसे मुझे डर होता है कि cuticle निकालते निकालते कहीं cut port कालती लग ज़या वैसे लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं हुआ अशे से हमारे cuticle remove हो चुके थे उसके बाद guys इस हमने लगाया था प्रैमर हमने नेल प्रैमर लगाया था तो फिर हमने नेल प्रैमर लगाने के बाद हमने स्लेक्ट करनी थी हमारी टिप्स तो हमने पहले सोचा कि अक्रैलिक मेल करते हैं तो फिर हमने वह नहीं किये तो हमने टैंप्रेली नेल अक्स्टैंशन ही करनी स्टा करी कि कौन से कि नेल पर जाएगी तो उसकी उस हसाब से हमने शेफ वगएरा और कटिंग वगएरा करी लेकिन इसको हम थोड़ा-थोड़ा सा कट करेंगे गाइस यह बहुत ही बड़े-बड़े से नेल है बिल्कुल ही डाइन जैसे तो फिर उसको हमने ना फुली ग्लू पाइस तो फिर यह इन्होंने मेरे नेल्स को कट करना स्टार्ट कर दिया था फिर एक-एक नेल की हुई कटिंग करने के बाद उन्होंने मुझसे पूशा कि आपको कौन सी शेफ पसंद है नेल की हम वही शेफ आपकी रख देंगे तो फिर मैंने बोला कि जो यह शेप है व फिर फटा फट से हमारे नेल की कटिंग हो चुकी थी तो उसके बाद हमने करनी थी उनकी अशे से और कटिंग आइस मुझे बड़े बड़े लग रहे थे मैंने उनको बोला वी इनको थोड़ा सा और कट कर दो तो उसके बाद उन्होंने करनी स्टार्ट कर दी थी उनकी शा तो फिर कलर वैसे मैंने कभी नहीं लगाया था तो हमने नेल पेंट लगाने ho observ करी 95 रहे हैं ये पहली वर मैंने जल पॉलिश लगवाई थी वैसे तो मैं मैं ऐसे ही नेल पेंट लगाती हूं तो फिर हमने नेल पेंट लगाने स्टार्ट की पूरे अश्य और सौफ ट्रीके से हमने नेल पेंट लगाई कोई पोचो वाला काम नहीं किया तो फिर हमने उसको करना था पूरे अश्य तरीके से ड्राई फिर हमने 30 सेकंड लगा दिये थ और तो उसके बाद हमने सोचा क्यों ना कोई आजब गज़ेरा करते हैं तो उसलिए मैंने एक फिंगर पर गलीटर लगाने के लिए कहा तो उन्हों ने गलीटर लगा दी वूशे लग रही थी लिटर तो मैंने बोला कि क्यों ना हम दूसरी फिंगरों पर शोटे-शोटे से हाथ माना लेती हैं तो फिर हमने हाथ बनाने का सोचा तो हमने हाथ बनाने स्टार्ट कर दिये मैंने बोलो कि एक सिंपल सोबर सा हम नेल आट करेंगे तो हमने बाकी फिंगर्स पर हाट बनाए और एक पर लगाया ग्लिटर हाट भी हमारे बहुत ही अश्य और सुन्दर से बने थे गाइस तो उसके बाद हमारा नेल आट कम्प्लीट होने ही वाला था तो हमसे हुई एक गड़बर हमारा हाट ना एक खराब हो गया लेकिन उसकी मैंने वीडियो नहीं बनाई तो फिर हमने उसको क्लीन किया शे से फिर उसको दबारा बनाया गाइस मुझे ना नेल आट और नेल्स का कम बहुत ही जादा पसंद है तो फिर उसने मेरी लास्ट फिंगर पर आट किया तो उसके बाद हमने इसको भी गाइस ड्राई करना था तो आज तो हमारा पूरे दो तिन घंटे हमको लग गए थे जो हमने येल पॉलिश लगाई थ जो वे साइड पर लगी थी उसको रमूव करने के बाद फिर से हमने नेल पेंट को ड्राई करने के लिए रख दिया था तो उसके बाद हमने लगाया था टॉपकॉर्ट शाइन के लिए तो टॉपकॉर्ट लगाने के बाद फिर से हमने उसको करना था ट्राई की अश्य से स लग गया तो फिर हमने शाइन वाला टॉप कोड़ लगवाया तो बहुत बिल्कुल अश्या लग रहा था उसके बाद हमने क्यूटिकल ओईल लगाया तो फिर डन हमारा नेल आट का ब्लीट हो चुका था गाइस और आप सब को हमारा नेल आट कैसा लगा बताईये और आप कैंचन दोनों ही बहुत पसंद है गाइस और आप सब मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर देना बाइबाई गाइस अब हम कल मिलेंगे